नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं The Inside Story. तो बीते रोज दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जेल से बाहर आ गए। लगभग डेढ़ सौ से ज्यादा दिनों तक वो तिहाड़ जेल में थे और इसके बाद जब वो बाहर आए तो मूसलाधार बारिश हो रही थी, लेकिन aam aadmi party के नेता कार्यकर्ता खुशी से झूम रहे थे। लेकिन क्या ये एक संयोग है कि Arvind Kejriwal जब बाहर आए हैं तो हरियाणा जैसे राज्य में विधानसभा का चुनाव है, या फिर ये किसी प्रयोग का हिस्सा है? अब वो प्रयोग कैसा है, क्यों है, पूरा गुणागणित सियासी क्या है, ये आज अपने शो में समझने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, Arvind Kejriwal का बाहर आना, हरियाणा में इलेक्शंस का दौर, जो गठबंधन लोकसभा चुनाव में था congress के साथ में, उस गठबंधन का ना होना, क्या ये सब चीजें आ, किसी संयोग की तरह है या फिर कोई प्रयोग है जिसकी तरफ इशारा हो रहा है?
देखिए, कुछ लोग हैं जो कंस्पिरेसी थियरी लिखते हैं, तो ये उनको मुबारक जो लिखते हैं कंस्पिरेसी थियरी, जिन्हें ये लगता है कि जो उनके रिहाई है वो टाइमिंग के ज़रिए पॉलिटिकली एक्सप्लेन होती है।
हम्म।
पर मैं उनको पूरी तरह से न गलत कहूँ न सही कहूँ, क्योंकि मेरी उस तरह कोई अथॉरिटी नहीं है। लेकिन इस बारे में तो मैं ज़रूर कह सकता हूं कि उनके आने से होगा क्या, और हमारे दर्शक प्रबुद्ध हैं, वो अपना कंक्लूजन खुद निकाल सकते हैं। आपने कहा ऐसे मौके पर आए हैं जब वो हरियाणा के चुनाव सामने है। अब ऐसे मौके पर जाहिर है वो आए हैं, इसमें तो कहीं कोई दो राय नहीं, आपने दुरुस्त कहा। और उनके आने का असर होगा हरियाणा में, इसमें भी कहीं कोई दो मत इसलिए नहीं है क्योंकि वो हरियाणा के बेटे हैं, हरियाणा से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन आज की तारीख में किसी ने भी aam aadmi party को आउटसाइड चांस भी दिया हो, हरियाणा में वो सरकार बना लेगी ऐसा नहीं है। Arvind Kejriwal भीतर रहे, Arvind Kejriwal बाहर आ जाए, Arvind Kejriwal कुछ भी कर ले, हरियाणा में aam aadmi party की सरकार तो नहीं बनने जा रही है।
हम्म।
नब्बे सीटों पर उम्मीदवार खड़े जरूर हैं, पर aam aadmi party की सरकार नहीं बनने जा रही है। वो पार्टी कितने नंबर पर रहेगी? शुरुआती दो स्लॉट तो बुक है, नंबर एक और नंबर दो के या तो congress या bjp, bjp या congress.
हम्म।
तो आप आते हैं तीसरे नंबर की लड़ाई में। अब तीसरे नंबर की लड़ाई में भी वहां पर स्टैब्लिश्ड प्लेयर्स हैं।
हम्म।
आईएनएलडी सबसे पुरानी पार्टियों में से एक है जो कई दफे सरकार चला चुकी है हरियाणा में। इंडियन नेशनल लोकदल, इनेलो बोलते हैं उसको, उनका गठबंधन बीएसपी से है और एक स्थानीय स्तर पर कुछ पॉकेट्स हैं जहां उनका अपना एक इन्फ्लुएंस है।
हम्म।
आईएनएलडी से टूटकर अलग हुई जना, जननायक जनता पार्टी जेजेपी, उसके साथ आ गए चंद्रशेखर आजाद। ये पार्टी पिछले चुनाव में पंद्रह फीसदी वोट लिया था इसने। उसके बाद ये पार्टी डिस्क्रेडिट हो गई क्योंकि जिनके खिलाफ वोट लिया था उन्हीं के साथ चले गए, यानी कि bjp के खिलाफ वोट लिया था, bjp के साथ चले गए, उनकी सरकार बनवा दी। और जब किसानों और पहलवानों का सवाल आया तो भी वो सरकार में ही रहे। उनसे उनके वोटर उम्मीद कर रहे थे कि वो स्टैंड लेंगे, उन्होंने नहीं दिया, डिस्क्रेडिट हो गए। फिर भी मैदान में तो है और उनके मजबूत उम्मीदवार सब खड़े हैं। <coughs> हरियाणा में एक और वर्ग है, इन आपको मैंने दिखाया ये पांच तो पार्टीज हो गई, congress, bjp, aam aadmi party, INLD, BSP और जेजेपी और आजाद समाज पार्टी।
हम्म।
ये पांच तो मजबूत गठबंधन और पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं। इसके अलावा कई क्षेत्र ऐसे हैं जहां अपने कद्दावर मजबूत लोग हैं। अब जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, गोपाल कांडा, वो अपनी सीट से चुनाव लड़ते हर बार जीत जाते हैं। तो इस तरह के फैक्टर्स, कैरेक्टर्स हरियाणा की पॉलिटिक्स में है। इससे होता क्या है, वोटों का होता है विखंडन।
हम्म।
वोट जो होते हैं वो कई टुकड़ों में बट जाते हैं। तो सत्ता के खिलाफ जो वोट होते हैं, सत्ता के खिलाफ जो वोट होते हैं, अगर वो एक तरफ रह जाते हैं तो जाहिर है सत्ता के लिए यह खतरा है। लेकिन अगर सत्ता के खिलाफ जो वोट है वो कई भागों में बट जाते हैं, उनका वाहक एक ही नहीं होता है, तो इसमें सत्ता पक्ष को थोड़ी, मान लीजिए उनकी अनपॉपुलैरिटी भी है, इस बात की भी संभावना है कि उनके वोट परसेंटेज थोड़े डाउन होने वाले हैं, बावजूद इसके जीत की संभावना दिखाई पड़ती रहती है। और कुछ नहीं होता है तो कम से कम एक हंग असेंबली जैसी स्थिति हो जाती है।
हम्म।
और बहुत से लोगों को लगता है कि aam aadmi party जब यहां आई है arvindkejriwal के नेतृत्व में चुनाव लड़ने हरियाणा में, तो aam aadmi party किसी भी स्थिति में नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ करके वो कमजोर स्थिति में तो नहीं रहेगी जो दो हज़ार उन्नीस में उसका प्रदर्शन रहा था। पंजाब में सरकार बनी है, दिल्ली में दोबारा से सरकार बनी है, तिबारा से सरकार बनी है।
हम्म।
पिछला चुनाव तो दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, उसके बाद दो हज़ार बीस में चुनाव हुए दिल्ली के, फिर पंजाब के चुनाव हुए, सरकार बनाया गया वहां भी।
हम्म।
उसके अलावा आप देखिए कि लोकसभा का चुनाव लड़ा गया, सीटें वहां भी आई, तो पार्टी तो मजबूत होती गई, राष्ट्रीय पार्टी बन गई है।
हम्म।
2019 वाली स्थिति नहीं है।
गुजरात में भी देखिए अब हम्म।
गुजरात में भी तेरह फीसदी वोट लिया उन्होंने। तो ऐसा ही वोट परसेंटेज अगर वो भी लेते हैं, अगर दुष्यंत चौटाला की पार्टी भी लेती है, अगर इंडियन नेशनल लोकदल भी लेती है, अगर aam aadmi party भी लेती है, तो जाहिर है कि सत्ता पक्ष के खिलाफ के ये सारे वोट हैं, ये वोट बिखरेंगे। और अगर बिखरते हैं तो भारतीय जनता पार्टी का एडवांटेज क्लियर कट है।
भारतीय जनता पार्टी को ही फायदा क्यों होगा, हम ये क्यों मान के चले? इसमें congress को फायदा क्यों नहीं हो सकता अगर वोटों का विखंडन हो रहा है या फिर होने की परिस्थिति बन रही है तो?
इसको ऐसे समझिए कि पिछली बार जब इलेक्शन हुआ 2019 में इलेक्शन, तो करीब 36 फीसदी वोट जो आए थे, छत्तीस दशमलव कुछ वोट आए थे bjp को और 28 दशमलव कुछ वोट आए थे congress को। अगर दोनों को जोड़े तो 36 और 28 चौसठ, पैंसठ फीसदी के आसपास वोट जो है वो congress और bjp के बीच थे, यानी कि 35 परसेंट वोट और थे जो न congress ले पाई और न bjp ले पाई।
हम्म। हम्म।
अब उसमें आ जाइए कौन कौन से वोट थे जिनके खिलाफ लड़े, उनसे जाके मिले। मैंने जन, जननायक जनता पार्टी के बारे में अभी आपको बताया, तो जननायक जनता पार्टी के पास पंद्रह फीसदी वोट थे, वो लड़े bjp के खिलाफ और bjp की शिकायत करके, क्योंकि bjp तब भी सत्ता में थी, और फिर बाद में उनसे मिले।
हम्म। हम्म।
यही पंद्रह परसेंट वोट इस अट्ठाईस परसेंट में जुड़ जाते जो congress लेकर के आई थी, तो वहां क्लीन स्वीप हो जाता।
हम्म।
तो आपने जो प्रश्न किया कि नुकसान विपक्ष का ही क्यों है, bjp का क्यों नहीं है, जो सत्ता में होता है, है ना, उसके खिलाफ जो वोटों की गोलबंदी होती है, वो गोलबंदी अगर कायम रह जाती है तो फायदा विपक्ष को होता है, लेकिन अगर वो बिखराव आ जाता है तो नुकसान होता है विपक्ष को। और बहन कुमारी मायावती की भूमिका इसीलिए हमेशा से हाल के दिनों में सस्पेक्ट रही है।
हम्म।
क्यों वो गंभीरता से चुनाव नहीं लड़ती हैं, लोग पूछते हैं। बारह फीसदी वोट उनको आए, ये बारह फीसदी वोट अगर bjp के खिलाफ वोट थे, bjp के उम्मीदवार को नहीं आए, और अगर नॉन bjp वोट्स थे, तो इसको अपनी तरफ लेकर के आपने क्या हासिल किया?
हम्म।
समाजवादी पार्टी, congress, तमाम जो लोग सरकार बनाने की कोशिश कर रहे थे विपक्ष की तरफ से, वो हार गए। बहुत कोशिशें हुई कि गठबंधन में आ जाइए, इंडिया गठबंधन में, वो नहीं आई। बहुत कोशिशें हुई कि भाई जो सरकार, जो चुनाव लड़ा जा रहा है साल 2021 वाला, नहीं, 22 वाला, उसमें भी आ जाए गठबंधन में,
हम्म।
नहीं आई। तो उनके ऊपर एक ये तोहमत लगने लग गया। हालांकि अब वो सक्रिय हो गई हैं और पार्टी को नए सिरे से गठित करना है और आ, आ, आकाश काफी मेहनत भी कर रहे हैं, पर यह आरोप तो उनके ऊपर चस्पा हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर वो काम कर।
लेकिन हम Arvind Kejriwal को उसी चश्मे चश्मे से देखें जिससे मायावती जी को देखते हैं, ये क्या सही रहेगा?
आप बीएसपी को कम करके नहीं आंक रहे हैं क्या? देखिए, बीएसपी ने सरकार चलाई है देश के सबसे बड़े सूबे में साल 2007 से 2012, और बड़ी सक्षम सरकार चलाई।
हम्म। हम्म। नहीं, उनके दौर को याद किया जाता है, कानून व्यवस्था की बात हो।
कानून व्यवस्था के लिए।
आ,
एक टाइम था 20 सांसद उनके थे, 20 लोकसभा में, तो कोई छोटी पार्टी नहीं थी।
हम्म। हम्म।
वहां से उसका जो बैकस्लाइड है,
नहीं, पिछली बार ही देखिए दस थे।
पिछली बार 10 थे, शून्य है अभी, वही शून्य नहीं है, विधानसभा में भी शून्य है,
हम्म। हाँ।
कल्पना से परे है। शायद एक कोई जीत के आए थे, अब वो भी नहीं रहे। तो इसीलिए कंपेयर करने की बात नहीं है। और दूसरी वजह यह है कि दिल्ली छोड़ करके, अमूमन दिल्ली छोड़ करके Arvind Kejriwal के नाम पर वोट अभी देश में दूसरी जगहों पर मिला नहीं है, ये एक हकीकत है। दिल्ली छोड़ करके हरियाणा में मिलेगा क्या, ये इस बार का प्रयोग है। पर पंजाब में बहुत बड़ी भूमिका भगवंत मान के चेहरे की थी। देखिए, पंजाब में अगर एक जट सिख आगे नहीं रखेंगे आप, चाहे पार्टी कोई भी हो, रखती है वो जट सिख को आगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह जट सिख समुदाय से आते थे, सुखबीर बादल, प्रकाश सिंह बादल जट सिख समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। तो पार्टियां कोई भी हो, वहां चेहरा जो है पार्टी का जट सिख समुदाय के होने चाहिए।
नहीं, वो तो अब आपको कॉम्बिनेशन बैठाना ही पड़ेगा, आपको इलेक्शन लड़ रहे हैं तो।
तो कॉम्बि उसमें बहुत बड़ी भूमिका भगवंत मान की थी और aam aadmi party की नीतियां थी, जाहिर है, और वहां पर वो प्रयोग सफल हुआ।
हम्म।
एक खालीपन वाली स्थिति थी बिहार में। किस तरह से अचानक से आप देख रहे हैं प्रशांत किशोर का नाम इतना ज्यादा चर्चा में आ गया है।
हम्म।
वहां तो पिछले 30-35 सालों से अरेंजमेंट यही है ना कि एक बार हम विपक्ष में रहेंगे, एक बार आप विपक्ष में रहिए।
हम्म।
दो ही दल तो हैं जो आपस में ये कर रहे हैं, एक सत्ता पक्ष को संभाले रहते हैं, एक विपक्ष को संभाले रहते हैं। विपक्ष भी संभाले रखना उपलब्धि है, कोई ऐसी बात नहीं है कि किसी और को विपक्ष में आने नहीं दिया गया। लेकिन जो तीसरी ताकत कोई आ रही थी भारतीय जनता पार्टी, उसको भी नीतीश बाबू ने समेटे रखा है अपने अंडर में।
हम्म।
कभी भारतीय जनता पार्टी का कोई मुख्यमंत्री तो वहां हुआ नहीं। तो भारतीय जनता पार्टी या तो विपक्ष में रहती है, नहीं तो नीतीश जी के अंडर रहती है। एक चौथी पार्टी जब आईना दिखाते हुए आने लगी तो फिर वहां पर बड़ा एक हंगामा सा मचा हुआ है वहां की राजनीति में।
हम्म।
तो ये नई पार्टी जो आती है ना, ये परेशानी उत्पन्न कर देती है। aam aadmi party डिसरप्टर की तरह थी वहां पर, बड़ा चेहरा था उनके पास भगवंत मान का।
हम्म।
याद करें आप, 2014 में चुनाव जीत गए थे भगवंत मान संगरूर से, वो लोकसभा का चुनाव जीत करके आए थे, वो स्थापित हो चुके थे।
हम्म।
2019 में ये लोग सरकार बनाने में सफल हुए, लेकिन 2014 में भगवंत मान, मुझे याद है, मैं 2007 के चुनाव में उनको कवर कर रहा था पंजाब में, और उस वक्त वो अपनी कलाकारी की भूमिका में ज़्यादा रहते थे, स्टैंड अप कॉमेडियन के तौर पे उनका बड़ा नाम था।
हम्म।
एक कोई इंडियन आइडल हुआ था कॉमेडी का, लाफ्टर चैलेंज, उसमें राजू श्रीवास्तव और उसके बाद हाँ उसमें वो थे और बड़ा नाम था, बहुत लोकप्रिय थे वो।
लाफ्टर चैलेंज, हम्म। बड़े बड़े दिग्गज उसमें, काफी लोकप्रिय।
और देखिए कि 2007 से 2014 आते आते, और उन, उस वक्त भी उनकी वो याद है, चंडीगढ़ के घर में उनका मैंने इंटरव्यू किया था और बड़ा ही उनका सधा हुआ राजनीतिक दृष्टिकोण था। तब उनकी गाड़ी के ऊपर एक बड़ा सा बक्सा नुमा लगा हुआ था, तो मैंने कहा ये क्या है, तो उन्होंने कहा कि ये एंटेना है।
हम्म।
उस दौर में नेटवर्क इस तरह से नहीं था कि आप फोन में टीवी देख लेते थे।
हम्म।
तो बोले कि इस पर मैं लगातार न्यूज़ देखता रहता हूँ। तो हमने कहा अच्छा आप ऑन द मूव होते हैं? बोले नहीं, ऑन द मूव तो नहीं पकड़ता है, लेकिन जैसे मान लीजिए लोकेशन पे मैं गया तो मैंने रोका तो मैं ऑन कर देता हूँ तो मुझे टीवी चलने लग जाता है, ये उसकी व्यवस्था हमने कर रखी है। तो हमने कहा पर न्यूज़ के प्रति, बोले एक तो मेरी राजनीति में दिलचस्पी है और दूसरे मेरे सारे के सारे जो जोक्स होते हैं, जो कॉमेडी एक्ट्स होते हैं, वो सब politics और पॉलिटिशियंस के ही आसपास के होते हैं।
हम्म। हम्म। <laughs> अब किसे पता था कि वो मुख्यमंत्री बन जाएंगे।
मुख्यमंत्री बनने वाले थे, मैं 2007 की बात बता रहा हूँ।
<laughs>
बात चल पड़ी है तो एक और, आज सीताराम येचुरी नहीं रहे और पार्थिव शरीर उनका ए के गोपालन भवन दिल्ली में था, तो आ, मैं कवरेज पे था वहाँ, मैंने देखा बहुत लोग आए थे, तो उनका एक इंटरव्यू मैं सुन रहा था और जसपाल भट्टी साहब ने एक बार चंडीगढ़ में उनको पकड़ लिया, वो कह रहे थे, तो उन्होंने कहा कि आप तो किसी काम के नहीं हो, येचुरी ये खुद सुना रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा क्यों, तो बोले कि देखिए वो दौर था जब जैन हवाला कांड हुआ था और किन किन राजनीतिज्ञों ने हवाला के जरिए पैसे प्राप्त किए थे।
हम्म।
बोले इतने नाम आए, आप वामपंथियों का एक भी नाम नहीं आया, आपकी किस्मत में तो राज लिखा ही नहीं है, आपको तो चलाना ही नहीं आता है, तो आप किसी काम के ही नहीं हो। तो पॉलिटिशियंस के आसपास जो जोक्स बनाते हैं वो बड़े अच्छे और सधे हुए होते हैं लोग, बहुत समझदार होते हैं।
हम्म।
तो भगवंत मान जी की बात हो रही थी तो उनका अपना एक चेहरा था जिस कारण से। अदरवाइज अगर आप देखें तो आप गोवा की बात कर लें जहां अरविंद जी के नाम पे इलेक्शंस हुए, आप बात कर लीजिए छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, 205 कैंडिडेट खड़े हुए और करीब करीब 200 के जमानत जब्त थे इन सब राज्यों में।
हम्म।
पिछली ही बार हरियाणा के अंदर 46 कैंडिडेट खड़े हुए थे, aam aadmi party की 43 की जमानत जब्त थी। तो aam aadmi party no doubt grow की है, उसकी सरकार बनी है, पर अपार्ट फ्रॉम पंजाब, जिसका कि हम लोगों ने डिस्कशन किया कि क्यों वजह थी, कहीं और बहुत अच्छा प्रदर्शन करने में अभी तक aam aadmi party सक्सेसफुल नहीं हुई है। लिहाजा लिहाजा वो मैं था अभी पीछे हरियाणा में चुनाव दो दिन पहले कवर करने के लिए भिवानी के इलाके में था, वहाँ एक शब्द चल रहा है वोट काटू, जिसे Hindi पट्टी में वोट कटुआ बोलते हैं, वोट काटू बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर बाकियों को वोट काटू बोला जा रहा है और वो सब जानते हैं कि ये जितने प्रॉप अप किए गए हैं ये जीतने वाले नहीं हैं लोग।
नहीं, अ, संदिग्ध भरी निगाहों से इसलिए भी देखा जा रहा है arvindkejriwal को क्योंकि गठबंधन की कोशिशें हुई, लोकसभा में गठबंधन भी था। हम सबको ये, जैसा कि आप कह भी रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जीतने की, अ, उनकी संभावना है, ऐसा भी नहीं है। फिर ये गठबंधन क्यों नहीं हुआ? क्या इसके पीछे कोई तीसरी शक्ति थी जिसने काम किया अ, arvindkejriwal जी का बाहर आना और वो गठबंधन ना करना पहले? क्योंकि, अ, चड्ढा जी को हम लगातार सुन रहे थे, राघव चड्ढा कह रहे थे कि बिल्कुल हमारा मन है, और पता नहीं क्या तीन शब्द वो ब-, लगातार रिपीट कर रहे थे कि हम पन-, मन से चाहते हैं कि ये गठबंधन हो, बावजूद इसके नहीं हुआ।
नहीं, वो बार बार कहते थे कि उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो उम्मीद तो उन्हें आखिर आखिर तक थी, पर ऐसे कहने वाले लोग सक्सेसफुल नहीं होते हैं <laughs> बातों में।
हाँ, <laughs> बातों में उलझा रहे थे।
तो हुआ यूं देखिए कि अचानक से एक दिन बैठक चल रही थी congress के चुनाव समिति की, और चुनाव समिति की जो बैठक चल रही थी उसमें बड़े-बड़े नेता जो congress की टिकटों की डिसीजंस लेते हैं, rahul gandhi, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उसके अलावा केसी वेणुगोपाल और बाकी तमाम हरियाणा से जितने भी जुड़े हुए नेता, वो सब बैठे हुए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अचानक से rahul gandhi ने कहा कि क्यों ना हम aam aadmi party के साथ चुनाव लड़ें
हम्म।
हरियाणा में। आप वो जानते थे कि ये कहूंगा मैं और एक एक जबरदस्त प्रतिवाद होगा, तो उन्होंने कहा कि आप लोग तय करिए इस बारे में, बताइए हमें कि अगर मान लीजिए कि गैर भाजपा वोट जो है वो एकत्रित हो जाते हैं तो इसमें किसी की क्या बुराई, अगर दोनों के लिए एक विन विन सिचुएशन होता है तो हर्ज क्या है।
हम्म।
छूटते ही वहाँ के तमाम जितने भी हरियाणा से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेसी थे उन्होंने मना किया, पर चूंकि rahul gandhi कह रहे थे तो उस कारण से उस वक्त अच्छा नहीं, खारिज नहीं।
खुलकर तो मना नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद फिर प्रयास हुए, rahul gandhi ने कमेटी बनाई जिसमें के सी वेणुगोपाल थे, अजय माकन थे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, इन सब लोगों की कमेटी बनी।
<laughs>
उस कमेटी ने फिर बात करना शुरू किया। राघव चड्ढा उस aam aadmi party की तरफ से बात कर रहे थे, दीपक बाबरिया congress की कमेटी में वो भी थे, प्रभारी महासचिव हैं congress के हरियाणा के।
हम्म।
और नतीजा सिफर रहा। कई दौर की बातचीत, कई सब कुछ होना अगर होता है तो दो तीन दौर की बातचीत में चीजें हो जाती हैं। शायद rahul gandhi ने भांप लिया था जिस तरह की तैयारियां aam aadmi party की हो रही थी,
नहीं, हमने लोकसभा चुनाव में भी देखा कि बड़ा आपस में प्रतिद्वंद हुआ, लेकिन आखिरकार तो लड़े चुनाव।
हो गया था, लेकिन लेकिन यहां नहीं हुआ।
हम्म।
हरियाणा छोटा सा राज्य है, बहुत बड़ा राज्य नहीं है और स्टेक पर बहुत कुछ है। पांच महीने बाद दिल्ली के चुनाव है, स्टेक पर यह है।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में सातों सीट जीत कर आई है। जब दोनों गठबंधन में लड़े तो ये छोटी बात नहीं है।
हम्म। देखिए, संदेह इसलिए भी क्योंकि अब क्योंकि कोर्ट से जमानत मिली है तो अब उस पर संदेह किया ही क्या जाए। लेकिन जस्टिस भुइयां भी जब जमानत दे रहे थे तो सवाल उठा रहे थे गिरफ्तारी को लेकर कि आपने जिस टाइम पे गिरफ्तारी की, इलेक्शन आ रहे थे तब आपने गिरफ्तारी की, तो अब इलेक्शंस के दौर में अगर वो बाहर आ रहे हैं तो सवालों के घेरे में तो है। हालांकि अब आगे क्या होगा, वो किस तरह से अपनी पार्टी को बढ़ाते हैं देखते हैं।
न्यायपालिका पर क्या ही टिप्पणी की जाए, लेकिन उसके फैसले के आलोक में कुछ चीजें जो दिखाई पड़ती हैं वो हम और आप उस पर तो बात कर ही सकते हैं।
हम्म।
अब फैसला तो जो होना था हो गया, अब उस आलोक में क्या है कि ये बाहर आएंगे और इनके सहयोगियों ने बताया कि अरविंद जी का काम क्या होगा। भाई अब सेक्रेटेरिएट नहीं जा सकते हैं वो
हम्म।
और सीएम का काम कर नहीं सकते हैं। तो उनके सहयोगियों ने डिफाइन किया कि भाई उनके सामने है मिशन इलेक्शन।
हम्म।
जाहिर है नब्बे सीटों पर जाएंगे, वहां के स्थानीय भाषा जानते हैं, उसमें प्रचार करेंगे, लोगों को अपनी ओर खींचेंगे। और मैंने पाया है कि कई जगहों पर मजबूत स्थिति में aam aadmi party के उम्मीदवार हैं। जैसे फर्ज करिए मैं भिवानी में था एक रात, तो भिवानी में वहाँ के पत्रकारों से, वहाँ के लोगों से बातचीत हुई। उसी दिन की बात है कि congress ने भिवानी में एक वामपंथी उम्मीदवार का समर्थन करते हुए वहां पर अपना उम्मीदवार नहीं दिया,
अच्छा।
एक वामपंथी। और ये गजब है कि भिवानी में वामपंथ और वहां एक सीपीएम के कैंडिडेट को समर्थन दिया गया है।
हम्म।
अच्छे कैंडिडेट होंगे तभी जाकर के सीपीएम ने उनकी बात की और congress ने उनको समर्थन दिया। वो पूर्व अधिकारी हैं लेकिन लोगों के बीच रह के काम करते हैं।
कॉमरेड हैं, उनके लिए सीट छोड़ी, पर किसी ने सोचा नहीं था कि congress जो है भिवानी में वामपंथ के लिए सीट छोड़ सकती है।
हम्म।
तो मैंने पूछा भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार वहां से हैं, तीन बार से वो जीत रहे हैं, तो मैंने उनसे पूछा, श्रॉफ साहब, घनश्याम श्रॉफ, मैंने पूछा कि अब आप बताइए आपको क्या लग रहा है? बोला जी अब तो कुछ है ही नहीं, वॉक ओवर हो गया।
हम्म।
तो हमने कहा वॉक ओवर हो गया? बोले हाँ हाँ वॉक ओवर हो गया, अब तो हमारा मुकाबला ही aam aadmi party से है जिसके पास कुछ नहीं है, क्योंकि ये कॉमरेड को तो कोई जानता नहीं है। तो हमने कहा कि अच्छी बात है, aam aadmi party से वहां पर जो खड़ी हैं, इंदू शर्मा नाम है, तो उनके ससुर काफ़ी मजबूत, और सच में ये बात है कि वो अच्छी टक्कर देंगी।
हम्म।
तो कहने का मतलब ये था कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ती हुई aam aadmi party वहां पर दिखाई पड़ेगी, और ऐसे कई सीटें हैं जहां भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मजबूत कैंडिडेट के तौर पर aam aadmi party वालों ने दिया है।
हम्म। हम्म।
पर अगर गठबंधन ये हुआ होता तो फिर वो कंपटीशन नहीं होता।
हालांकि मुझे लग रहा है कि अपना अपनी शक्ति को भांप लेना भी चाह रही हैं दोनों पार्टियां, और प्री पोल अलायंस नहीं हो रहा है, लेकिन हो सकता है अगर स्थिति बनी congress सरकार बनाने की तो शायद post poll alliance aam aadmi party करे। अगर aam aadmi party कुछ संख्या लेकर आती है तो शायद ये संभावना बने लोकसभा चुनाव में, क्योंकि साथ में लड़े थे तो एक अंडरस्टैंडिंग शायद हो सकती है, क्योंकि aam aadmi party भारतीय जनता पार्टी के साथ जा चली जाएगी ये तो नहीं होने जा रहा है। लेकिन हाँ, अगर ये परिस्थिति बनी कि congress सरकार बनाने जा रही, थोड़े बहुत कमी अगर aam aadmi party पूरी कर सकती है तो चले जाए।
ये आपने बात की नतीजों के बाद की, नतीजे कैसे तय होंगे वो भी बात तो ज्यादा जरूरी है ना।
हम्म। हम्म। नहीं, congress नेताओं को तो पूरा यकीन है ना कि वो जीत जाएंगे, इसीलिए वो थोड़े ओवर कॉन्फिडेंस जो कांग्रेसियों में अक्सर देखने को मिलता है जीत के बाद, वो ओवर कॉन्फिडेंस नजर आ रहा।
हाँ, इसी कारण से उनको उन्होंने उतने सीटें नहीं दी होगी aam aadmi party को जितनी मांगी जा रही है।
हाँ, तो फिर तो फिर नहीं हुआ।
लेकिन देखिए, लोकसभा चुनाव में इस बार के जो हुए उसमें भारतीय जनता पार्टी का जो वोट शेयर था, और लोकसभा चुनाव ज्यादा पुराने तो है नहीं, ग्यारह परसेंट नीचे गया था।
हम्म।
Eleven percent is big chunk, वो नीचे गया। और congress पार्टी को तिरालीस फीसदी आए, छियालीस फीसदी भारतीय जनता पार्टी को आया, और चार फीसदी के आसपास aam aadmi party एक सीट पर लड़ी थी, गठबंधन था कुरुक्षेत्र में, तो उनको आया था। तो तिरालीस में आप चार जोड़े तो सैंतालीस हो जाते हैं, फोर्टी सिक्स परसेंट पर bjp थी। तो ऐसा नहीं है कि bjp नीचे आने के बाद भी बहुत कमजोर हो गई थी।
नहीं, वहां पे वहां पे एक फैक्टर और भी है ना, लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चेहरा, उनकी गारंटियां लेकिन यहाँ पर देखिए अगर विधानसभा में तो आप जो सिटिंग सीएम थे उनको हटाकर आपने लोकसभा चुनाव लड़वा दिया, नए आप सीएम लेकर आए उनसे लोग हाथ मिलाना नहीं चाह रहे हैं, अपने ही नेता नाराज चल रहे हैं उनसे, तो उनकी स्थिति और लोकसभा चुनाव की स्थिति में बड़ा फर्क है।
नहीं नहीं, लोकसभा चुनाव में मैं भी कह रहा हूं कि वोट परसेंटेज नीचे आया है, वोट आया है।
हम्म, और लोकसभा में भी जब नीचे आया है तो आप विधानसभा में क्या हाल होगा?
तो अब ऐसी स्थिति में अगर consolidation of anti BJP votes होता है तो सफलता विपक्ष को ज्यादा गारंटीड मिलती।
हम्म। हम्म।
ये तो सेफली एज्यूम किया जा सकता है ना कि जब मान लीजिए कि वोटों का क्षरण हुआ है, वो जेजेपी के साथ लड़ भी नहीं रही है, जिसके साथ साढ़े चार साल रही भारतीय जनता पार्टी, जननायक जनता पार्टी के साथ लड़ नहीं रही है, तो कंसोलिडेशन तो नहीं हो पाया ना ऑपोजिशन वोट्स का।
हम्म।
और ये अगर कंसोलिडेशन नहीं होता है तो भी आप देखिए कि चार महीने पहले उस प्रांत में छियालीस परसेंट वोट लाई है भारतीय जनता पार्टी, नीचे आने के बाद भी छियालीस परसेंट वोट्स आए हैं। तो आप ये समझ लें कि जब उनके खिलाफ के वोट का कंसोलिडेशन नहीं होगा, बिखराव होगा, तो फिर जाहिर है कि ये जो एक एडवांटेज है, चाहे सक्रियता arvindkejriwal की हो, आज समाज पार्टी के चंद्रशेखर की हो, चाहे वो अभय चौटाला की हो, चाहे मायावती जी की हो या दुष्यंत चौटाला की हो, ये सब के सब गैर भाजपा वोट ही मांग रहे हैं।
हम्म। हम्म। मायावती जी हूँ। हम्म। हम्म।
और ऐसे में arvindkejriwal तो बहुत बड़ा चेहरा है इन सबों के कंपैरिजन में।
हम्म।
एक मायावती जी को भी छोड़ दीजिए अगर, तो उनका भी आजकल पॉलिटिकल स्टॉक डाउन है,
हालांकि बाकी सब, बाकी सब जातिगत राजनीति या फिर वो, वो जो जाट वोट है उसके प्रति अपनी, क्योंकि मायावती जी भी उसी वोट की तरफ, चंद्रशेखर भी उसी वोट की तरफ, लेकिन arvindkejriwal की जो राजनीति करने का तरीका है, करने का तरीका है वो थोड़ा अलग है, वो थोड़ा इनसे हटकर कि हम मुफ्त की चीज़ें दे रहे हैं या फिर कुछ विकास की बात कर रहे हैं, तो, अ, वो उन, उनके जो वोट मांगने का तरीका शायद भारतीय जनता पार्टी के वोटर्स को भी डैमेज करे,
वो वहां नहीं चलता है। नहीं, वो वहां नहीं चलता है, वहां पर जातीय आधार चलता है।
तो या तो चलेगा या फिर बिल्कुल नहीं चलेगा।
बिल्कुल नहीं चलेगा, इस बात की ज्यादा संभावना है, क्योंकि जातीय आधार वहां पर aam aadmi party का अभी तक बन नहीं पाया।
हम्म।
हमने जितनी भी पार्टियां, पार्टियों का नाम लिया, आपने लिया, उन सब की जातीय आधार है,
लेकिन एक लोकल का मुद्दा arvindkejriwal कनेक्टेड है वहां से।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपके पास जाति कौन है? जैसे कि जाट वोट बैंक congress के साथ जा रहा है, वही वोट बैंक जेजेपी और आईएनएलडी का भी है।
हम्म।
पिछली बार जेजेपी ने काट लिया था, इसीलिए congress हार गई थी।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के पास ओबीसी वोट बैंक है, उन्होंने ओबीसी चेहरे को मुख्यमंत्री बनाया, इसके पहले पंजाबी चेहरे को बनाया, तो पंजाबी और ओबीसी ये उनके पास है। बीएसपी और आज समाज पार्टी दोनों जो प्लेयर्स बनकर के उतरे हैं, इन दोनों के पास दलित समुदाय के वोट हैं, जो कि congress के भी वोट हैं।
हम्म।
तो ये आपस में वोट का डिवीजन भले ही हो रहा हो, लेकिन इन सबके आइडेंटिफाइड वोट बैंक्स हैं। aam aadmi party का कोई वोट बैंक नहीं है। तो aam aadmi party पिछली बार पॉइंट फाइव परसेंट पर थी, वो बढ़कर के हो सकता है एक या दो या तीन परसेंट जा सकती है, पर ये जो तीन परसेंट होंगे ये इसलिए निर्णायक हो जाएंगे हिमांशु, क्योंकि मैं गणना कर रहा था 23 सीट्स पिछले चुनाव में मात्र 3000 वोटों के अंदर तय हुई थी।
हम्म। हम्म।
कुछ सीटें 600, 700 और 23 सीट्स मात्र 3000 के भीतर, और 15,000 के भीतर तो तिरपन सीट। तो अगर 23 सीटों की ही बात कर ले, 3000 के भीतर अगर तय कर तय हो रही थी तो 90 सीट में 23 सीट बहुत बड़ा चंक होता है।
बिल्कुल।
और अगर ये 3000 में तय हो रहा है तो फिर आप समझ लें कि एक परसेंट भी अगर कोई वोट ले लेता है कैंडिडेट तो वो पूरी तरह से चुनाव के नतीजों को पलट सकता है।
आपने तो 23 सीटों का जिक्र कर दिया, जेजेपी 10 सीटें लाई थी और उसके बाद किस तरह से गुणागणित भारतीय जनता पार्टी के साथ बैठा के सरकार में बैठी, हालांकि बाद में अब वो अलग हो गए। चलिए देखिए क्या होता है। फिलहाल अब Arvind Kejriwal जी जेल से तो बाहर आ गए हैं, तिहाड़ से बाहर आ गए हैं और हरियाणा में Election भी है। ऐसे में अब वो क्या कर पाते हैं अपनी पार्टी के लिए खास, या फिर किसे फायदा या किसे नुकसान पहुंचा पाते हैं, ये 8 तारीख को पता चलेगा जब चुनावी नतीजे आएंगे। आप क्या समझ पा रहे हैं गुणागणित, हमें कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।